इस वीडियो में GDS to PA/SA, MTS postman to PA/SA merit prakriya के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आप 2022 में या आगे आने वाले किसी भी वर्ष में LDC PSA एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपके लिए मेरिट प्रक्रिया जानना बहुत जरूरी हो जाता है। और जब से डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने रिक्रूटमेंट रूल 2022 लॉन्च किया है तब से मेरिट प्रक्रिया में एक बड़ा फेरबदल कर दिया है। उसके बारे में समझना बहुत जरूरी है क्योंकि gds तक वैकेंसी पहुंचते पहुंचते अभी नाम मात्र की वैकेंसी बचने वाली है। तो ध्यान दीजिएगा, एक प्रोसेस समझाने का प्रयास करता हूं। सबसे पहले पुराना जो प्रोसेस था उसको हम रिवाइज करते हैं, उसके बाद हम नए नए प्रोसेस को समझने का कोशिश करेंगे। तो अभी तक होता यह था कि जैसे कोई भी पोस्टमैन, कोई भी MTS, कोई भी मेल गार्ड परीक्षा देता है तो सबसे पहले इसको वैकेंसी दी जाती थी। अगर इन रेगुलर एम्प्लॉय से कोई भी वैकेंसी अनफिल्ड रह जाती है तो वो वैकेंसी gds को डायरेक्टली दे दी जाती थी। लेकिन अभी होगा ये कि अगर किसी भी कंडीशन में पोस्टमैन, मेलगार्ड, MTS वैकेंसी छोड़ देते हैं, कहने का मतलब है जिस पोस्टमैन के 3 साल पूरे हो गए हैं, जिस MTS के 5 साल पूरे हो गए हैं, अगर वो वैकेंसी छोड़ देता है तो दूसरे नंबर पर अभी कुछ और कैंडिडेट आ गए हैं, वो कौन होने वाले हैं उसको समझने का प्रयास करिएगा। तो ऐसे कैंडिडेट जिनका सर्विस gds MTS मिला के या फिर gds पोस्टमैन मिला के 8 साल पूरा हो रहा है, उनको 2 नंबर पर रख दिया गया है। मतलब सबसे पहले वैकेंसी किसको मिलेगी? रेगुलर एम्प्लॉय को मिलेगी, जिनके सर्विस, अ, MTS में 5 साल पूरे हो गए हैं, जिनका सर्विस पोस्टमैन में 3 साल पूरा हो गया है, वो एग्जाम देंगे। और उसके बाद अगर उनसे वैकेंसी फिल हो जा, उनसे फिल हो जाती है तो वो चली जाएगी। जो बच जाती है, जो अनफिल्ड रह जाती है, वो किसको जाएगी? इन कैंडिडेट को जाएगी जिनका सर्विस मिला के gds और MTS का 8 साल हो गया, gds और पोस्टमैन का मिला के 8 साल हो गया, उनको जाएगी। ध्यान रखिएगा, तो दूसरे नंबर पर इनको जाएगी। अगर इसके बाद भी वैकेंसी बचती है तो वो वैकेंसी किसको जाएगी? वो वैकेंसी gds को जाएगी, जिनका सर्विस अभी तक 5 साल पूरा हो गया है या फिर इस ऑर्डर के बाद जो, जो ज्वाइन करेंगे जिनका 8 साल हो गया, उनके, उनको जाएगी। अगर किसी भी कंडीशन की वजह से gds भी वैकेंसी नहीं भर पाता तो वो वैकेंसी एसएससी को चली जाएगी और अगले साल डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोटा में उसको निकाल दिया जाएगा। आई होप कि गाइस आपको मेरिट प्रक्रिया समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो एक समरी के माध्यम से समझाने का प्रयास करता हूं। सबसे पहले जो वैकेंसी मिलेगा वो किसको मिलेगा? जो कैंडिडेट रेगुलर एम्प्लॉय हैं पोस्टमैन में, मेल गार्ड में, MTS में, सबसे पहले इनको वैकेंसी दिया जाएगा। ऐसे कैंडिडेट जिनका पोस्टमैन मेल गार्ड में 3 साल, MTS में 5 साल पूरा हो गया है, सबसे पहले उनको मौका दिया जाएगा। अगर इनसे वैकेंसी बच जाती है, मतलब अगर ये फेल हो जाते हैं किसी भी कंडीशन की वजह से, तो दूसरे नंबर पर कौन से कैंडिडेट आ गए? मैंने पहले ही बता दिया कि बड़ा फेरबदल हो गया है। दूसरे नंबर पर ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने gds और MTS, GDS plus MTS का मिला के 8 साल पूरा कर लिया है, या फिर जिन्होंने GDS प्लस पोस्टमैन का मिला के कितना पूरा कर लिया है, 8 साल पूरा कर लिया है। दूसरे नंबर पर ये कैंडिडेट आएंगे। दूसरे नंबर पर जो वैकेंसी बचेगी इनको मौका दे दिया जाएगा। अगर इनसे भी वैकेंसी बचती है तो gds को दिया जाएगा। फिर जो gds पाँच साल पूरा कर रखा है, इस ऑर्डर के पहले gds ज्वाइन कर लिया है, उसका पाँच साल हो गया, वो भी एलिजिबल है, ठीक है। अगर चालीस साल के अंदर है तो वो भी एलिजिबल होने वाला, किसी प्रकार कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। और ऐसा gds जो इस ऑर्डर के बाद gds में ज्वाइन करता है तो उसका आठ साल सर्विस चाहिए, तो वो तो बहुत दिन बाद आएगा, लेकिन अभी जो कंडीशन है इनके लिए ही होने वाला है। तो तीसरा किसको जाएगा? तीसरा gds को जाएगा। इसका कहने का मतलब क्या है, अभी gds तक वैकेंसी पहुंचते पहुंचते नाम मात्र की वैकेंसी बचेगी। चौथे में कौन आ जाएगा? चौथे में आ जाएगा, अगर gds भी वैकेंसी नहीं भर पाता तो ये वैकेंसी एसएससी को अगले साल दे दी जाएगी, अगले साल डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोटा में ऐड कर दी जाएगी। तो I hope कि वीडियो अच्छा लगा है, मेरिट प्रक्रिया समझ में आ गया है, और समझ में आ गया है तो जरूर से लाइक करके जाइएगा, सभी के साथ शेयर करके जाइएगा, और कोई क्वेरी अभी भी बचा है तो कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए। और आपकी क्या राय है इस प्रकार का फेरबदल recruitment rule department of post का, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। Thank you, जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद।